नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज हम आपको नक्षत्र के बारे में कुछ चीज़ें विस्तार से बताने वाले हैं, जैसे किन नक्षत्र में जन्म जन्म लेने वाले लोग कैसे होते हैं, उनका कैसा स्वभाव होता है, कैसा स्वरूप होता है, ऐसे लोग किस नेचर के होते हैं, किस टाइप के होते हैं, यह सभी बातें हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। और सबसे पहले आज हम बात कर रहे हैं ashwini nakshatra में जन्मे जातक के बारे में। तो यदि आपका जन्म ashwini nakshatra में हुआ है तो आपका स्वभाव कुछ इस प्रकार से होगा। ashwini nakshatra में उत्पन्न हुए व्यक्ति बहुत ही लुक वाइज बहुत ही सुंदर होते हैं, बड़ी आंखों वाले होते हैं, आंखों में एक विशेष आकर्षण होता है, विशेष चमक होती है, माथा चौड़ा होता है, माथे पर थोड़ा सा उभार सा होता है, गौर वर्ण के होते हैं ऐसे लोग। स्किन बहुत शाइन करने वाली होती है, चमकीली त्वचा होती है। ऐसे लोग सजने संवरने के बहुत शौकीन होते हैं। और अगर ये पुरुष जातक हों तो ऐसे में इनके अंदर एक अट्रैक्टिव पर्सनालिटी होती है, आकर्षण का केंद्र भी होते हैं। लोग अक्सर देख करके इन्हें बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा आकर्षित होते हैं। सुंदर व सुरुचिपूर्ण वस्त्र आभूषण पहनने वाले, यानी बहुत ही स्टैंडर्ड हाई फाई लुक पसंद करते हैं, अच्छे कपड़े पहनने वाले लोग होते हैं ये। और ऐसे जातक बहुत ही बुद्धिमान होते हैं और सभी कार्यों को बहुत ही जल्दी निपटाने का प्रयास करते हैं, बहुत फास्ट काम करने की आदत होती है। ऐसे लोग अक्सर अपने सामने वाले व्यक्ति को अपनी बातों से इम्प्रेस कर लेते हैं। ऐसी बातें करेंगे कोई भी उनकी बातों में आ जाएगा, प्रभावित हो जाएगा। माइंडेड इतने ज़्यादा होते हैं कि हर किसी को अपने साथ एक ग्रुप बना करके रखते हैं। खुश रहना, खुशी बांटना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और कॉन्फिडेंट लेवल तो गजब का होता है, बहुत आत्मविश्वासी होते हैं, दृढ़ निश्चयी होते हैं। एक बार जो सोच लिया वो सोच लिया। सच बोलने वाले होते हैं अक्सर, इन्हें बहुत उल्टी सीधी बातें करना, झूठ फरेब, इन सब में कोई इंटरेस्ट नहीं होता है। हेल्थ इश्यूज़ की अगर बात करें तो हेल्थ इश्यूज़ इन्हें ज़्यादा कुछ होते नहीं हैं, स्वास्थ्य इनका बढ़िया रहता है और कोई विशेष ऐसी बड़ी परेशानी नहीं होती है। यह लोग प्रायः बहुत माइंडेड होते हैं, यानी बहुत बुद्धिमान होते हैं। कोई भी बातें सुनना और सुन करके समझना, फिर उस बात पर गंभीरतापूर्ण विचार करके फिर उस बात पर कुछ भी बोलना, कोई भी रिएक्शन देना, ये नेचर इनके अंदर बहुत बढ़िया होता है। इन लोगों की जो चाल होती है वह बहुत तेज होती है। यह प्रायः एक राजकीय नौकरी में यदि हैं तो सरकार भी, राज्य सरकार भी इनसे विशेष प्रसन्न होती है।
और अपने रोजगार में तो बड़े लोगों से संपर्क बनाना इनका बहुत बढ़िया शौक होता है। ये लोग प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं, इसलिए कोई भी ऐसा कार्य करते रहते हैं जिन्हें इन्हें दिन प्रतिदिन जिससे प्रॉफिट होता चला जाए। अपने ग्राहकों में से विशेष सलीकेदार, जो लोग बहुत अच्छे से बात करते हैं, सभ्यदार लोगों को ही ये अपने साथ रखना पसंद करते हैं। अपने मान सम्मान का भी बहुत बढ़िया ध्यान रखते हैं। अगर कुछ गलत हो रहा है इनके सामने तो अन्याय के विरुद्ध बोलना, बुलंद आवाज़ उठाते हैं ये। ये लोग बहुत निडर होते हैं, सूरवीर होते हैं, साहसी होते हैं। इन लोगों को जड़ी बूटियों में, प्राकृतिक चिकित्सा में व परंपरागत चिकित्सा पद्धतियों में विशेष रुचि होती है। तो दर्शकों, ये कुछ खास चीज़ें होती हैं ashwini nakshatra में जन्मित जातकों के अंदर। यदि आप भी जानना चाहते हैं कि आपका जन्म नक्षत्र क्या है और आप अपने जन्मांक चक्र का अवलोकन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।